दोस्तो अगर आप कोई की वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब करें और इस घंटे को बजाए और प्रेस करें हमादी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए दोस्तो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इस यूडूब चैनल पे दोस्तो आज हम आपको बताएंगे बिहार बोर्टर का लिस्ट पीडि एफ में डाउनलोड कैसे करें आपका बोर्ड बना है या नहीं अगर आपका बोर्ड बना है तो आप चेक कर सकते हैं आप अपन आइकन जरूर दवा दे ताके हमारी आगे आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले तो दोस्तो वीडियो सुरू करते हैं तो दोस्तो आपको वीडियो के डिस्क्रेशन में एक लिंक मिलेगा लिंक पे किलिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस पिरकार का पेच ओपन होगा आपको यहां से अपना state चुल लेना है जो भी आपका state है तो हम अभी आपको विहार की border card list आपको दिखाएंगे pdf में डाउनलोड करके तो हमने विहार पे click कर दिया है फिर आपको good पे click कर देना है इस पे click करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रिकार का पेंच ओपन होगा यहां पर आपको अपना जो भी आपका जिला है वो यहां से आप चुल लें जिला चुनने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रिकार का पेंच ओपन होगा फिर दोस्तो यहाँ पे आपको दिखेगा बिन विवाग भवन आपको इसमें अपना चुन लेना है जो भी आपका है तो हम इसमें चुन लेते हैं फिर दोस्तो आपको मिलेगा यह कैप्चा कोड आपको इस वाले बॉक्स में डालना है तो हम यहाँ पे डाल देते हैं फिर दोस्तों आपको ये capture code डाल देने के बाद आपको यहाँ से save कर देना है save कर देने के बाद कुछ आपके सामने इस परकार का page open हो जाएगा यहाँ पे आपको दिखेगा एक एक 2020 यानि कि अगर आपका boat बना है 2020 में तो आपका भी boat इसमें दिख जाएगा तो आपको यहाँ पे इस तरीके से कुछ नीचे आजाना यहाँ पे आपको खुदी मिल जाएगी boat list यहाँ पे आपको PDF में water card list यह आपको देखने को मिल जाएगी अगर आपका boat होगा तो आप इससे check कर सकते हैं तो आपको यहाँ पे बोटर लिस्ट मिल जाएगी पूरे गाउं की आप इस तरीके से अपनी बोटर कार लिस्ट लिका रहे के उसमें अपना फोटो आप इसमें अपना boat देख सकते हैं अगर आप बिहार में रहते हैं तो आपका बोर्ट अगर बना है तो आपको इसमें अपना बोर्ट मिल जाएगा तो दोस्तों आपको इन वीडियो कैसा लगा चैसे करें, जरूर लगें लायक करें, चैनल को सेस्क्राइब करें साथ मेल आइकन जरू दबादे ताके आप देख सके हमारी वीडियो सबसे पहले दोस्तों आपने अपना केमती समय दिया इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद